नमस्कार दोस्तों, maharajji के चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करने जा रहे हैं, अगर आप kainchi dham जा ही रहे हैं, कैंची में आप पहुंच ही चुके हैं, तो कुछ चीज़ें अगर आप करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। maharajji को भी मुझे ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा लगेगा। सबसे पहली बात तो ये है मित्रों, मंदिर के अंदर जाते हैं तो प्लीज़ मोबाइल से वीडियो वगैरह मत बनाइए। अंदर फ़ोटो लेना, वीडियो लेना मना है, अतः आप मंदिर के अनुशासन का पालन कीजिए। maharajji को अनुशासन बहुत प्रिय है, <clears throat> था नहीं है और रहेगा। मंदिर का वीडियो बनाकर अथवा कोई रील आदि मंदिर की बनाकर आप कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार लेंगे, ना ही आपको भारत के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री कोई पदक देने वाले हैं, बल्कि ऐसा करके आप maharajji को गुस्सा ही करेंगे, क्रोधित ही करेंगे, सिद्धि माँ को क्रोधित ही करेंगे। दोनों को बहुत ज़्यादा अनुशासन प्रिय था, है और रहेगा। जितना हो सके जब आप लाइन में लगे हैं, कैंची में कभी-कभी बहुत भीड़ हो जाती है, तो लाइन में रहिए, शांत रहिए, क्योंकि आप वहाँ पे एक शक्ति की अनुभूति के लिए जा रहे हैं, पिकनिक या पार्टी के लिए नहीं। अतः स्थान की गरिमा का ध्यान रखना आपके ऊपर निर्भर करता है। आपके बात करने से आपके आगे या पीछे खड़े श्रद्धालु परेशान होते हैं, इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अपनी बात आप मंदिर प्रांगण से बाहर निकल कर भी कर सकते हैं। आप क्या खाएंगे, आप क्या पिएंगे, आपकी गाड़ी में क्या है, क्या रह गया है, अपने रिश्तेदारों को रील दिखाना, वीडियो लाइव करके दिखाना, ये सब आप बाहर भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो मंदिर का गेट है वहाँ से अंदर जाने के बाद ही आप ये सब करें, इससे कुछ होगा नहीं, <clears throat> सिर्फ maharajji को गुस्सा आएगा। जितना संभव हो अपने मन में राम राम का निरंतर जाप करते रहिए, सीता राम का जाप करते रहिए, अपने मन में maharajji का स्मरण करते रहिए, सिद्धि माँ जी का स्मरण करते रहिए। दूसरे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उससे मतलब मत रखिए, अंधानुकरण मत कीजिए। यदि कोई किसी मंदिर में किसी फ़ोटो को प्रणाम कर रहा है तो आप भी मत करने लग जाइए। कोई वहाँ बैठकर हनुमान चालीसा, सुंदरकांड का पाठ कर रहा है तो आप भी शुरू मत हो जाइए, बशर्ते आपको वो करना है, आप गए हैं उस लिए तो आप ज़रूर कीजिए, <clears throat> लेकिन किसी को देख के मतलब बंदर मत बनिए। अगर आप किसी अटके हुए काम की सिद्धि के लिए जा रहे हैं, जैसे शादी नहीं हो रही है, बच्चे नहीं हो रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, नेता नहीं बन पा रहे हैं, कोर्ट कचहरी के मसले हैं, कुछ भी इच्छा पूरी नहीं हो रही है, प्रेम संबंध ठीक करना है, शादी ठीक नहीं चल रही है, जो भी है, तो बेहतर है कि आप अपने घर में ही maharajji की पूजा करें, क्योंकि एक ही बात है, हमारे maharajji हर जगह हैं, उनको सब कुछ पता है, पता था और पता रहेगा। उनको फ़र्क नहीं पड़ने वाला है कि आप कहाँ हैं, क्योंकि जिसके मन में सत्य है, जिसके मन में राम है, हनुमान है, वही maharajji भी हैं। maharajji साक्षात हनुमान ही हैं, इसमें कोई दो मत कभी भी नहीं होंगे। बहुत से लोग अपनी धन संपदा, बड़ी गाड़ी, महंगे मोबाइल आदि के बारे में बातें करते रहते हैं। <clears throat> आपको एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि maharajji के सामने कोई भी कुछ नहीं है और ना कभी होगा। maharajji पल में राजा से फ़कीर और फ़कीर को राजा बनाने की शक्ति हमेशा से रखते आए हैं, वो ये बोल चुके हैं और हमेशा रहेगी। आप चाहे कोई भी हो, भले ही देश के प्रधानमंत्री हो, चाहे किसी भी राष्ट्र के प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। maharajji के सामने सब बराबर है।
जब कैंची जा ही रहे हैं तो काकड़ी घाट, भूमि आधार, हनुमानगढ़ी मंदिर के दर्शन अवश्य कीजिए। वहाँ की शक्ति, शांति और आध्यात्मिक अनुभूति को अपनी अपने अंदर आत्मसात कीजिए, अपनी आत्मा को तृप्त कीजिए। अपने किसी स्वार्थ के चक्कर में नहीं, बल्कि आत्मा को सुख देने के लिए ऐसा कीजिए। कैंची से या किसी भी देवी देवता के मंदिर से रील वगैरह बनाना फॉलोअर के चक्कर में, जैसे हम देखते हैं केदारनाथ में अब उनको मना करना ही पड़ गया ये सब करने से। तो ये सब करने से आप उस जगह की आध्यात्मिक ऊर्जा को ख़राब कर रहे हैं। <clears throat> आप खाली अपने फॉलोअर बढ़ाने के चक्कर में, जो कि यूज़लेस है, जिसका कोई मतलब नहीं है, आप उस चीज़ को छोड़ रहे हैं जो वहाँ पे है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा ऊर्जा है जो आपकी आत्मा को बहुत चाहिए, मतलब उसको ज़रूरत होती है उसकी। अति बहुत ज़्यादा अपनी मतलब स्मार्टनेस दिखाने की आवश्यकता नहीं है, कैंची हो चाहे कोई भी हिंदू मंदिर हो वहाँ पे, क्योंकि ईश्वर सबसे स्मार्ट होते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए। जितना संभव हो शनिवार, इतवार, मंगलवार को वहाँ मत जाइए, क्योंकि एक धारणा बनी हुई है कि ये दिन हनुमान जी के हैं, तो ऐसा नहीं है। हनुमान सभी दिन और रात ईश्वर के होते हैं। ऐसा नहीं है कि इन दिनों का कोई महत्व नहीं है, लेकिन अगर आप मंगलवार या शनिवार या इतवार को वहाँ जा चुके हैं तो फिर दोबारा जाके दोबारा भीड़ बढ़ाए बढ़ाएंगे तो आप ही का हित होगा, दूसरे भी परेशान होंगे। अपने साथ साथ दूसरे भक्तजनों का ध्यान रखना भी एक भक्त का कर्तव्य होता है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी आदमी किसी मंदिर में जाता है वो सब स्वार्थ के लिए जाता है। महाराज जी बोलते थे कि मेरे पास बिना स्वार्थ के आता ही कौन है, चाहे मैं हूँ चाहे आप, हम बिना स्वार्थ के कारण ही मंदिर जाते हैं या कैंची जाते हैं, कहीं भी जाते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए मित्रों। मेरे अगर आप ऐसा करेंगे तो आप ही को बहुत अच्छा लगेगा। आप किसी को दिखाने के लिए या दूसरों पे एहसान करने के लिए नहीं, अपने की एक अच्छी चीज़ करने के लिए, एक अच्छा काम करने के लिए ऐसा करिए। <clears throat> जब भी आप किसी पर्यटन स्थल पर घूमने जाते हैं तो वहाँ के बारे में आप या तो पढ़ते हैं या किसी से सुनकर या किसी प्रकार की जानकारी लेकर ही आप वहाँ जाते हैं। जब धर्म की बात आती है तो आम तौर पे अंधानुकरण देखने में आता है कि इतने लोग वहाँ जा रहे हैं, वहाँ बहुत लोगों के काम हो रहे हैं, इसलिए हम भी जाएंगे। ऐसा बिल्कुल मत करिए, बिल्कुल भी मत करिए। <clears throat> आप में से अधिकतर लोग इसलिए कैंची जाते हैं क्योंकि आपने सोशल मीडिया पर चमत्कार की कहानियाँ सुनी हैं। उनमें से वास्तव में बहुत सारी सत्य है, किंतु आजकल बहुत सारी झूठी कहानियाँ भी फैलाई जाती हैं जो आपके कैंची जाने का प्रेरणा स्रोत बनती हैं, क्योंकि आपको लगता है कि वहाँ जाके फलाने व्यक्ति का ऐसा हो गया तो हमारा भी होगा, इसलिए सब काम छोड़कर चलो kainchi dham. ऐसा नहीं है। <coughs> कैंची में सही में जाके लोगों के काम होते हैं, नहीं भी जाते हैं तो भी होते हैं। जो महाराज जी की पूजा अर्चना करते हैं उनके भी काम होते हैं। एक बार महाराज जी ने आपको ले लिया अपने शरण में, अपने चरणों में, अपने आंचल में, फिर आपको कहीं जाने की ना ज़रूरत महसूस होगी, ना आप कहीं जाएंगे और ना ही किसी को बोलेंगे कि यहाँ जाओ वहाँ जाओ। ये चीज़ जिनको समझ में आ जाती है वो उनका जीवन ही बदल जाता है। बहुत से लोग अनेक प्रकार से झूठ फैलाते हैं, बहुत से लोग सत्य भी बता रहे हैं, सभी चल रहा है। अपने ज्ञान बुद्धि विवेक से निर्णय लीजिए, धर्म के चमत्कार के बहकावे में मत आइए।
कैंची जो मंदिर है उसके बाजू में आप जो पर्वत देखते हैं उसका नाम गर्गांचल है। जैसा कि neem karoli baba उसके बारे में बोलते थे, वहाँ गर्ग ऋषि ने तपस्या करी है। कैंची मंदिर के ठीक पीछे जो पर्वत है, कैंची गांव है, वहीं पे उसी जगह पे बहुत सारे ऋषि आज भी तपस्या रहते हैं जिनको हम नहीं देख सकते हैं, लेकिन जिनको वो अपना आभास करवाना चाहते हैं वो करवा देते हैं। ऐसे लोग हुए हैं जिनको वो आभास हो चुका है। ऐसी पवित्र जगह को, ऐसे पवित्र स्थल को अपने अहंकार से, अपने दिखावे से, अपनी मानसिकता, दूषित मानसिकता से <clears throat> गंदा मत कीजिए। ऐसा करके आप अपना ही बहुत अहित कर रहे हैं, ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए। kainchi dham में पार्किंग की बहुत समस्या थी पहले, अब तो वहाँ पार्किंग बन गई है, लेकिन उसके बाद भी बहुत से लोग सड़कों पे ही गाड़ियाँ लगा देते हैं। जो पैदल सड़क बनी हुई है उस पर लोग बीच में चलते हैं, दूस जो वहाँ पे आवागमन हो रहा है वो बहुत बाधित होता है। <clears throat> आप किसी जगह जा रहे हैं, आप ये ध्यान रखिए, आप वहाँ पार्टी पिकनिक के लिए नहीं जा रहे हैं, आप एक आध्यात्मिक अनुभूति के लिए जा रहे हैं। नियत स्थान पर ही गाड़ी पार्क करें, वहाँ जगह ना बची हो तभी कहीं पर अपने वाहन को पार्क करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, जिससे कि आने जाने वाले लोगों का मार्ग अवरुद्ध नहीं होगा। क्योंकि बहुत से लोग अस्पताल जा रहे होते हैं, बहुत से लोगों को ट्रेन पकड़नी होती है, बहुत से लोगों को बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन <clears throat> उस जगह पे पर्टिकुलरली उस जगह पे बहुत बार ऐसा होता है कि जाम लग जाता है। ऐसा करके आप किस प्रकार का अच्छा कर रहे हैं अपने मन में प्लीज़ सोचिए। धर्म की जो शोभा होती है वह शालीनता से होती है, विकृति से नहीं। और आप कुछ ऐसा करते हैं कि सामाजिक शालीनता और धर्म की शालीनता भंग होती है, तो आप एक तो अपना ही अहित कर रहे हैं और फिर दूसरे धर्मावलंबियों को अपने धर्म पे उंगली उठाने का मौका भी दे रहे हैं। क्या ऐसा करना आपको सही में शोभा देता है? ज़रूर विचार कीजिएगा। फिर मिलते हैं मित्रों, महाराज जी जब कोई प्रेरणा देंगे तो वो बोलने के लिए, क्योंकि जो ये चैनल महाराज जी का है, जो कुछ भी है इसमें सब उन्हीं का किया धरा है। ना मैं कुछ हूँ, ना आप कुछ हैं, ना कोई कुछ कभी होगा। जो कैंची के पास नदी है उसमें तो अब जाना बंद हो गया है, तो एक बहुत अच्छी चीज़ वहाँ पे लोगों ने करी। बहुत से लोग अशोभनीय वस्त्र पहनते थे तो वो भी बंद हो गया है, ये भी एक बहुत अच्छी बात हुई है। धर्म स्थल पे जा रहे हैं तो उस धर्म की मर्यादा का पालन कीजिए। नमस्कार मित्रों, फिर मिलते हैं अगली बार। तब तक के लिए जय श्री राम, जय महाराज जी, जय सिद्धि माँ, जय हनुमान जी।